नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अवनीश। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel new Aqua Hobby में। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ वो एक बहुत ज़रूरी टॉपिक है, proper way of cleaning gravels grass mat by siphon pump, यानी Siphon pump से पत्थर और घास को साफ़ कैसे करें। आपने Siphon pump तो देखा होगा, देखिए डिस्प्ले पे मैंने एक फ़ोटो डाल दिया है, ये Siphon pump है। नॉर्मली इससे आप ग्रेवल्स या फिर Grass Mat साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सक्शन होता है, इसमें एक वैक्यूम क्रिएट होता है जिससे सारी गंदगी सक होके वो निकल जाती है। नॉर्मली लोग बकेट में पानी भर के फेंकते हैं, बट आज मैं आपको सही तरीका बताऊंगा। देखिए ये Siphon pump है, इसमें आप एक एडिशनल एक लंबा पाइप ऐड कर लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको बकेट में पानी भर भर के फेंकना नहीं होगा, इसे आप डायरेक्ट ड्रेन आउट कर सकते हो। ये लंबा सा पाइप मैंने लिया है और इसको मैंने डायरेक्ट ड्रेन आउट के लिए यहाँ पे लगा दिया है। अभी क्या करना है आपको, जो दूसरा एंड है, दूसरा सिरा है इसका Siphon pump का, उसको aquarium के अंदर डालना है और इसमें आपको वैक्यूम क्रिएट करना है, क्योंकि वो बीच में इन्होंने एक पार्ट दिया होता है नीले कलर का, जिसको आपको प्रेस करके इसमें वैक्यूम क्रिएट करना होता है। ये देखिए मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तो उसमें पानी आना शुरू हो जाएगा। लेकिन आपको केवल पानी ड्रेन आउट नहीं करना है, आपको Gravel से Grass Mat जो भी है उसको साफ़ भी करना है। उसके लिए आपको नीचे रखना है और दो बार इसको ऐसे नीचे रखिए और दो बार इसको ऐसे प्रेस कीजिए। इससे क्या होगा, इसमें वैक्यूम क्रिएट होगा और वो सारी गंदगी खींच के यहाँ से निकल जाएगी। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, पानी यहाँ से निकलना शुरू हो गया। ये देखिए, अभी आपको क्या करना है कि एक बार में ही दो काम आप कर सकते हो। एक तो जो ट्वेंटी थर्टी परसेंट पानी आपको चेंज करना होता है वो भी आप कर सकते हो, दूसरा ग्रेवल्स को भी साफ़ कर सकते हो। नॉर्मली मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि हर पंद्रह दिन में आप ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज कर दो। उससे जल्दी भी चेंज करना ठीक नहीं है, क्योंकि पानी जितना फ्रीक्वेंट आप चेंज करोगे मछलियों के लिए उतना ज़्यादा हार्मफुल होता है। वो अपने आप को एडजस्ट करती हैं पीएच लेवल में, बाकी टेम्परेचर एंड ऑल में, तो उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। दूसरा ये है कि पंद्रह दिन में आपको पत्थर भी साफ़ करने हैं और Grass Mat वगैरह जो वो साफ़ करनी है, तो पंद्रह दिन में आप एक ही Siphon pump से आप पानी निकाल भी सकते हो ट्वेंटी परसेंट। देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे एक मार्क लगा लिया है। मार्क लगाने से देखिए रेड सर्कल में आपको दिखा देता हूँ, ये ट्वेंटी परसेंट पे मैंने मार्क लगा लिया है। ऐसे आप अपने aquarium में लगा सकते हो मार्क ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट। हर पंद्रह दिन में आपको Siphon इसमें डाल के पत्थर वगैरह साफ़ करने हैं और उस मार्क तक पानी खाली कर लेना है। जब वहाँ तक आ जाए तो Siphon को निकाल के रख देना है। इससे क्या होगा कि आपका ट्वेंटी परसेंट पानी भी निकल गया और पत्थर भी साफ़ हो गए। अभी हम आपको बताते हैं पत्थर साफ़ कैसे कर सकते हो प्रॉपर वे में।
आप एक जगह रखेंगे इसको, रखने के बाद दो बार प्रेस करेंगे। आपने जब इसको दो बार प्रेस किया है तो इसमें वैक्यूम क्रिएट होता है। वैक्यूम का मतलब खिंचाव, वो सारे गंदगी को, सारे नीचे के वेस्टेज ऑफ फूड को, वो सारे को खींच के पानी के साथ निकाल देता है। आपको क्या करना है, इस पार्ट को उठा उठा के हर जगह रखना है, जिससे कि हर पार्ट की हर जगह की गंदगी निकल जाए। आपको ग्रेवल्स अगर आप यूज़ करते हैं तो ग्रेवल्स पे भी आप ऐसे रखिए, रखने के बाद दो बार इसको प्रेस कीजिए तो उसके जो सक्शन से, उसके जो वैक्यूम से गंदगी निकलेगी वो आपको साफ़ दिखाई भी देगी। क्योंकि मेरी Grass Mat अभी नई है तो इसमें इतना गंदा नहीं है कुछ भी जिससे आपको दिखाई दे वो, बट इवन मुझे पानी खाली करना था तो उसके लिए भी मैंने Siphon को ही यूज़ कर लिया है। इससे क्या है, आप हर पंद्रह दिन में अगर ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज करते हो तो आपका पंद्रह दिन में पत्थर भी साफ़ हो जाएगा और साथ ही साथ पानी भी चेंज हो जाएगा। एंड दूसरा ये भी है कि अगर आप इसको फ्रीक्वेंट करते हैं, लाइक you know आठ दिन में चेंज करते हैं, कुछ लोग मैंने देखा है आठ दिन में फिफ्टी परसेंट पानी चेंज कर देते हैं, ये बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसे करने से मैंने जैसा आपको बताया पानी का पीएच चेंज होगा, उनका टेम्परेचर चेंज होगा, तो fish को एडजस्ट होने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। एंड कुछ लोगों को मैंने देखा है कि fish को निकाल के दूसरी जगह रख लेते हैं, फिर सारे ग्रेवल्स को निकाल के उनको सुखा के दोबारा से रखते हैं। ऐसा करना ठीक है, बट ऐसा आप वंस और ट्वाइस इन अ ईयर कीजिए, लाइक छः महीने में एक बार ठीक है, छः महीने में एक बार पूरे aquarium की सफाई बनती है, उसके लिए आपको fish को अलग निकाल लेना है, लेकिन वंस इन अ सिक्स मंथ, छः महीने में एक बार, नहीं उससे पहले नहीं करना है, क्योंकि जितना आप कम करेंगे उतना मछलियों के लिए अच्छा है, बट छः महीने में एक बार साफ़ करना भी ज़रूरी है। उसके लिए जैसे मैंने आपको बताया, सारी fish को अलग कीजिए, सारे प्लांट्स को अलग कीजिए, डेकोरेटिव आइटम्स को अलग कीजिए, Grass Mat यूज़ करते हैं तो उसको अलग से निकाल के साफ़ करिए, और सारे पत्थर्स को अगर आप यूज़ करते हैं तो उनको निकाल के आप सुखा लीजिए, सुखा के आप दोबारा से धुल के इसके अंदर डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि इसमें अगर कुछ हार्मफुल बैक्टीरिया वगैरह क्रिएट होते हैं, टाइम टू टाइम आप ग्रेवल्स ऊपर से साफ़ कर लेते हो, बट कहीं ना कहीं वो नीचे क्रिएट होते रहते हैं, तो वो सारे साफ़ हो जाएंगे। बट एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप पूरा टैंक साफ़ करें फ़िल्टर साफ़ मत कीजिएगा, क्योंकि उससे क्या होगा कि जो आ, अच्छे बैक्टीरिया होते हैं, जो बेनिफिट देते हैं fish को, वो वाले बैक्टीरिया होते हैं, वो सारे नष्ट हो जाएंगे, सारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। वो नहीं करना है आपको, आपको केवल पूरा टैंक साफ़ करना है एंड इसके बाद आपको दो दिन के बाद फ़िल्टर साफ़ करना है, यानी फ़िल्टर और aquarium का जो पत्थर है और या Grass Mat है वो एक साथ कभी साफ़ मत कीजिएगा।
ये था दोस्तों आज का टॉपिक, ग्रेवल्स को Siphon pump से साफ़ कैसे करें। tips मैं रिपीट कर देता हूँ। बकेट यूज़ ना कीजिए, लंबा सा पाइप लगाइए ड्रेन आउट करने के लिए, ट्वेंटी परसेंट पे एक मार्क लगाइए। Siphon pump हर पंद्रह दिन में यूज़ कीजिए। पत्थर एक बार छः महीने में निकाल के साफ़ कीजिए। कभी भी पत्थर और फ़िल्टर एक साथ साफ़ मत कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।